नेक्स्ट टॉपिक है, टॉपिक नंबर फाइव है, दैट इज पर्यावरण घटनाक्रम को। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। MCQ स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट को देख लेते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि भारत में 2020-21 में आए तूफान एवं चक्रवात, कौन से चक्रवात किस एरिया को प्रभावित किए यहाँ पर देखते हैं, उनका नाम क्या रहा और किस कंट्री के द्वारा उनका नामकरण किया गया। पहला जो नाम है दैट इज यास। यास से आए इस तूफान से जो चक्रवात आया था यास, इससे उड़ीसा, पश्चिम बंगाल जो है काफ़ी प्रभावित रहे और इसकी जो उत्पत्ति यास की है वह बंगाल की खाड़ी से रही और इसका नामकरण जो है ओमान कंट्री के द्वारा किया गया था। अगला जो पॉइंट है आपका वो है ताउते। ताउते ने भी काफ़ी तबाही मचाई थी दैट इज महाराष्ट्र और गुजरात में, और ये इसकी जो उत्पत्ति रही वह अरब सागर से, और ताउते जो नाम है यह किस कंट्री के द्वारा, दैट इज म्यांमार के द्वारा। ठीक है, अगला जो आपका तूफान रहा दैट इज बुरेवी। तो बुरेवी जो है यह तमिलनाडु और केरल को प्रभावित किया और यह इसका जो मेन पॉइंट रहा वो बंगाल की खाड़ी से, और यह जो है मालदीव इसका नाम जो है रखा था बुरेवी। निवार की अगर बात की जाए तो निवार जो चक्रवात रहा इससे प्रभावित जो क्षेत्र रहे वह तमिलनाडु और पुदुचेरी और बंगाल की खाड़ी में इसका जो है वो उत्पत्ति हुई और ईरान के द्वारा जो है निवार नाम रखा गया। अम्फान, तो अम्फान से प्रभावित क्षेत्र उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और बंगाल की खाड़ी इसकी उत्पत्ति क्षेत्र रहा और थाईलैंड के द्वारा अम्फान का नाम रखा गया। तो आइए यहाँ पर अब टॉप MCQ को कवर करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा जलवायु राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपका यहाँ पर सही जवाब होगा ऑप्शन बी माइकल ब्लूबर्ग को। अगला प्रश्न है कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी दो फरवरी को। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में भारत के कितने बाघ आरक्षित क्षेत्रों वैश्विक संरक्षण सुनिश्चित बाघ मानकों की मान्यता प्राप्त हुई है? ऑप्शन ए नौ, ऑप्शन बी ट्वेल्व है, बारह है, और ऑप्शन सी फोर्टीन है, और ऑप्शन डी नाइनटीन। तो भारत के कितने बाघ आरक्षित क्षेत्रों को वैश्विक संरक्षण सुनिश्चित बाघ मानकों की मान्यता प्राप्त हुई है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चौदह।
अगला प्रश्न है कि भारत की ओर से किसे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है, इनका नाम है अजय माथुर। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। तीन संस्थाओं के वैज्ञानिकों के एक समूह ने किस राज्य में अल्पाइन पौधे की एक नई प्रजाति की खोज की है? अल्पाइन पौधे। आपका सही जवाब होगा अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन सी। हाल ही में उत्तराखंड के किस शहर में ग्लेशियर टूटने की घटना के कारण सौ से अधिक लोगों के लापता हो जाने की जो है भारी मात्रा में क्षति हुई? यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? चमोली डिस्ट्रिक्ट, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की है? आपका यहाँ पर जो ऑप्शन है दोस्तों वो है सुमन चक्रवर्ती, हरिश्चंद्र प्रसाद, विश्वभूषण पांडे या ऑप्शन डी बिरल देसाई। इनमें से आपको नाम बताना है कि सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत किस व्यक्ति ने की है। आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी बिरल देसाई। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाला साहेब ठाकरे के नाम पर, ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब होगा। हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने किस केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया? तो आप प्रकाश जावड़ेकर कह सकते हैं तत्कालीन। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? Lakshadweep. Option C is correct answer. QS world university ranking 2021 में कौन सा विश्वविद्यालय प्रथम स्थान पर रहा? मोस्ट इंपॉर्टेंट यह रिपोर्ट रैंकिंग होती है, तो आपको यहाँ पर सही बताना सही है कि कौन सा विश्वविद्यालय जो प्रथम स्थान पर रहा है। आपका सही जवाब होगा एम आई टी, ठीक है, मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर? अमेरिका का है ये। चलिए नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी इंडिया एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस वर्ष तक भारत चीन एवं अमेरिका के बाद विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उत्पादक उपभोक्ता बन जाएगा? तो चाइना और अमेरिका के बाद भारत किस वर्ष तक तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा? आपका सही जवाब होगा वर्ष 2030 तक। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब। अगला प्रश्न नंबर ट्वेल्व है कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य इंडिया सूचकांक 2020-21 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है?
पहला कथन दे रखा है कि इस सूचकांक में केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। कारण दे रखा है कि इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर बिहार रहा। कथन कारण, कारण क्या ये इस कारण जो है पर केरल को पहला स्थान मिला है। तो यहाँ पर एक्चुअली क्या है, आप यहाँ पर इसको जो कारण दे रखा है इसको कथन कर लीजिए, ठीक है। कि पहला कथन है कि केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ, बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है कि सूचकांक में अंतिम स्थान पर बिहार है, बात बिल्कुल सही है कि दोनों के दोनों जो कथन है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। यह क्वेश्चन हम आगे जो सूचकांक और रिपोर्ट में टॉपिक कवर करेंगे वहाँ भी आपको यह कवर करने को मिलेगा। आपको बताना है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में, ठीक है, तो विश्व खुशहाली सूचकांक में के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन दे रखा है कि इसमें जो पहला स्थान है फिनलैंड को प्राप्त हुआ है, बात बिल्कुल सही है। इसमें भारत को जो स्थान है यानी अपना जो प्यारा भारत है उसका स्थान कितना है, 139 है, तो यह बात भी बिल्कुल सही है। तीसरा कथन दे रखा है कि 2020 में भारत को जो स्थान रहा 144, एक सौ चौवालीसवां रहा, और 2021 में क्या रहा, एक सौ उनतालीस। तो यहाँ पर सभी जो कथन है वह बिल्कुल सही है। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब हो जाएगा। तो आप समझ रहे हैं कि अगर एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि पिछली बार कितना रहा, क्योंकि कभी-कभी पीसीएस वगैरह एग्ज़ाम में पूछ लिए जाते हैं, करंट के ना पूछ कर वो लोग प्रीवियस पूछ लेते हैं, वन डे एग्ज़ाम में तो करंट के ही पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको जो सही जवाब देना है कि बात बिल्कुल यहाँ पर सही है, ठीक है। पिछली बार 144 रैंक रही, लेकिन आउट ऑफ कितना 156, 139 जो पोजीशन है ये है 144 में, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 14 है कि नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लैंगिक समानता सूचकांक 2020-21 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पर जो पहला स्थान प्राप्त करने वाला राज्य है उस राज्य का नाम क्या है? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। अगला प्रश्न है किस राज्य में स्थित रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य बन गया है? तो यहाँ पर टोटल जो टाइगर रिजर्व हो जाएंगे वर्तमान में, टोटल कितने हैं इंडिया में, तो 52। तो जो बावनवां लेटेस्ट है इसका नाम क्या है? रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा जो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य है यह राजस्थान में। Option D is correct answer. कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को आप यहाँ देख सकते हैं कि जो लेटेस्ट अभी घोषित किए गए हैं।
तो श्री बिलीपुथुर मंगमलाई टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु राज्य का है और देश का इक्यावनवां जो है ये टाइगर रिजर्व है। और तमिलनाडु में टोटल जो है वो पाँच टाइगर रिजर्व हैं। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, तो रामगढ़ जो विषधारी टाइगर रिजर्व राजस्थान का है और देश का बावनवां है और राजस्थान में चार जो है ये यानी चौथा, यानी टोटल जो है वो चार है राजस्थान में। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो यह छत्तीसगढ़ में है दोस्तों। और देश का ये जो है तिरपनवा है और छत्तीसगढ़ में टोटल चार हो गए हैं। अगर सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व पूछा जाता है तो आपको लगाना होगा मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो यहाँ भी ये भी ध्यान देना है। तो टोटल टाइगर रिजर्व की संख्या कितनी? 53। आगे चलते हैं। अगला जो इम्पोर्टेंट तथ्य है वो है कि जो रामसर साइट्स है एग्जाम में पूछे जाते हैं, यहाँ तक कि पीसीएस में भी पूछ लिए जाते हैं जो लेटेस्ट जुड़ी होती हैं। तो पीसीएस का ये काफ़ी जो है फेवरेट टॉपिक है। तो यहाँ पर जो है आपको जो लेटेस्ट है यहाँ पर दी गई है कि 2021 में जो लेटेस्ट आर्द्रभूमि घोषित की गई है कौन कौन सी हैं। तो गुजरात की दो हैं, कौन कौन सी? एक तो बाधवाना आर्द्रभूमि और थोल झील। हरियाणा की अगर बात की जाए तो सुल्तानपुर पश्चिमी बिहार और भिंडावास पश्चिमी बिहार। साथ ही उत्तराखंड का आसन संरक्षण क्षेत्र है और काबरताल आर्द्रभूमि बिहार की, लोनार झील महाराष्ट्र, तोशोकार आर्द्रभूमि लद्दाख, सुर सरोवर तो 2020 में जो लेटेस्ट रही सुर सरोवर, ठीक है। तो यहाँ पर नाइन नाइन ही दिए हैं। डिटेल में अगर आपको देखना है तो आप जो घटनासार की मैंने मैगजीन कंप्लीट कराई वहाँ पर पूरा आपको दिया है। तो वर्तमान में परिप्रेक्ष्य में आपको देखना है कि टोटल कितनी साइट्स हैं इंडिया में, तो ये हैं छियालीस। Now the question number sixteen है कि समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? समावेशी, आपका यहाँ पर सही जवाब होगा फोर्टी नाइन्थ रैंक है, तो याद रखना है, ठीक है। इंक्लूसिव इंटरनेट जो इंडेक्स है यहाँ पर इंपॉर्टेंट तथ्य यह है कि ये टॉप फिफ्टी में आ गया है, ठीक है। कितना है? फोर्टी नाइन्थ रैंक है, तो इम्पोर्टेंट है, याद रखना है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। ये प्रश्न में आप जरूर इसको देखा करिए, नहीं है, है नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी गलतियाँ हो जाती हैं लोगों से। पहला कथन दे रखा है कि यह विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया गया।
तो बात बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है, जो रिपोर्ट है वो आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है। अगला जो दिया है आपका कि प्रथम जो स्थान है वह स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ है, तो यह बात जो है वो गलत है। क्यों? क्योंकि स्विट्जरलैंड को नहीं प्राप्त हुआ है। 2021 में जो प्राप्त करने वाला है वो है आपका आइसलैंड। क्या है? आइसलैंड। दूसरा जो दिया हुआ है कि भारत की जो रैंकिंग है 2021 वाली ये 140 है, तो यह बात भी बिल्कुल सही है। दूसरा चौथा कथन है कि 2020 में भारत का जो स्थान है 108 है, तो यह बात बिल्कुल गलत है कि 108 नहीं था, क्यों था? 112 था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा वह पहला सही है और आ, पहला सही है और तीसरा, तो गलत कौन सा होगा? 2 और 4, ये गलत ही पूछा यानी सही नहीं है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब होगा। चलते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात यास, आ गया पहला ही पॉइंट। यास का नामकरण किस देश ने किया? तो यास का जो नामकरण किया गया है वह ओमान कंट्री के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और अभी कवर करके आए हैं टू द पॉइंट में पहले ही, पर्यावरण स्टार्ट करने से पहले घटनाक्रम को, तो हमने देखा था कि यास जो है वह किस कंट्री ने नाम रखा, तो ओमान ने। और इसकी उत्पत्ति कहाँ हुई थी, तो बंगाल की खाड़ी में। और साथ ही किस एरिया को इस यास तूफान चक्रवात ने जो है इसको प्रभावित किया था, तो उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला आपका प्रश्न नंबर 19 है कि प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर पुणे में किस प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो दोस्तों आपका सही जवाब होगा E hundred project, option B यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अरब सागर के क्षेत्र से भारत के पश्चिमी तट को प्रभावित करने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात that is ताउते का नामकरण किस देश ने किया? ताउते का जो नामकरण किया गया है दोस्तों वह म्यांमार कंट्री के द्वारा। और यह ताउते जो है किस किस एरिया को प्रभावित किया था, तो पश्चिमी में आया था तो महाराष्ट्र और गुजरात को किया था। और नामकरण जो किया गया ताउते का वो म्यांमार कंट्री के द्वारा, और इसकी उत्पत्ति अरब सागर में, ठीक है। तो ये अभी टू द पॉइंट में कवर किए थे, इसको देख लेना आप शुरुआत में ही। चलो आगे चलते हैं। 21 अप्रैल 2021 में उष्णकटिबंधीय चक्रवात नाम क्या है, सिरोजा ने किस देश को अत्यधिक प्रभावित किया? आपका यहाँ पर सही जवाब होगा दोस्तों सेरोजा ने प्रभावित जो किया है वो Indonesia. Now the question number 22, हाल ही में क्या है डोम्सडे ग्लेशियर। तो ये जो डोम्सडे ग्लेशियर है ये तेजी से क्या है पिघला, इसका जो रीज़न है वो क्या था और यह जो स्थिति है वो आपको बताना है, मतलब किस प्लेस बताना है आपको, ठीक है। डूम्सडे ग्लेशियर की तेजी से पिघलने के कारण चर्चा में रहा, तो ये आपको बताना कहाँ पर है, तो आपका यहाँ पर बी सही जवाब हो जाएगा, अंटार्कटिका में। Now the question number 23, Bharat के किस राज्य में अब तक के पहले इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन की आधारशिला रखी गई है? भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन होगा और यह किस प्रदेश में, किस राज्य में? आपका सही जवाब होगा यहाँ पर मेघालय। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब हो जाएगा। इसी के साथ टोटल जो MCQ रहे यहाँ पर वो कवर हो जाते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य देख लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं पर्यावरण से संबंधित। यानी जो सोलहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट रही, देखिए जो वन स्थिति रिपोर्ट है वो हर दो साल पे जारी की जाती, 2017 में, फिर 2019 में, फिर 2021 में होगी जारी। तो एग्जाम में पहले हो रहा अगर जारी होने से तो आपको सोलहवीं रिपोर्ट ही पढ़ के जाना है। थोड़ा यहाँ पर शॉर्ट में दिया है, देख लेते हैं कि वन आवरण तो सघ अति सघन वन आवरण का क्षेत्रफल का जो है वह कितना है, तो निन्यानवे हज़ार दो सौ अठहत्तर। यह इंपॉर्टेंट नहीं, एग्जाम में पूछा नहीं जाता है। जो पूछा जाता है वो जा, पूछा जाता है कुल जो एरिया है उसका कितना प्रतिशत अति सघन वन है। तो ये जो परसेंटेज दिए हैं ना, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, यही पूछे जाते हैं मैक्सिमम। तो अति सघन वन जो है वो कुल क्षेत्रफल का कितना है, थ्री पॉइंट ज़ीरो टू है। मध्यम में देखेंगे तो नाइन पॉइंट थ्री एट है और खुले वन का नाइन पॉइंट टू सिक्स है। तो अगर पूछा जाता है एग्जाम में कि सबसे ज़्यादा जो है वन आवरण का वो कौन सा है, अति मध्यम या खुले वन वाला, तो आपका जो सही आंसर क्या होगा, अगर स्टेटमेंट दे देंगे तो आपको क्या लगाना है, मध्यम सघन वन, क्योंकि कुल जो वन आवरण है इसमें आप देखेंगे तो नौ दशमलव तीन एट जो है वो हिस्सा मध्यम वन का है, ठीक है। जबकि टू सिक्स आप देखेंगे तो ये खुले वन का थोड़ा सा पॉइंट जो है वो वन टू कह सकते हैं, यहाँ पर ज़्यादा है मध्यम का खुले से, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह क्वेश्चन बन सकते हैं।
अगला पॉइंट है झाड़ियाँ। तो झाड़ियाँ का अगर देखेंगे तो 1.41 झाड़ियाँ हैं कुल वनावरण में। गैर वन अगर देखेंगे क्षेत्रफल तो छिहत्तर दशमलव नाइन टू, ठीक है। कुल वनावरण भी याद रखना, पॉइंट परसेंटेज ये भी पूछा जाता है, इक्कीस दशमलव सिक्स सेवन है। भौगोलिक क्षेत्रफल आप देख सकते हैं, देश में कुल वृक्षावरण कितना है तो ये भी पूछा जाता है, टू पॉइंट एट नाइन है कुल वृक्षावरण, ठीक है। वृद्धि अगर पूछी जाती है कि 2017 यानी कि दो साल में, हर दो साल में होती है इसकी गणना, वर्ष जो रिपोर्ट है जारी होती वनावरण की, ठीक है। तो 17 और 19, तो 17 19 की तुलना की जा रही है कि वर्ष 2017 में की तुलना में जो वृद्धि हुई है वह कितना, तो पॉइंट सिक्स फाइव। साथ ही साथ यहाँ पर ये एरिया भी आपको याद रखना है पाँच हज़ार एक सौ अट्ठासी। वन आवरण में वृद्धि देखेंगे तो तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर, वृक्षावरण में वृद्धि बारह सौ बारह वर्ग किलोमीटर। कुल मैंग्रोव वृद्धि मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है मैंग्रोव वन, तो यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है देश में अगर पूछा जाता है कि जो एफ आर एस रिपोर्ट रही फॉरेन, ठीक है, तो फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट के हिसाब से 2019 के हिसाब से देश में कुल मैंग्रोव वन का एरिया कितना है, तो चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। कई बार बोल रहे हैं तो इंपॉर्टेंट तथ्य है। मैंग्रोव वन में वृद्धि हुई है, बिल्कुल हुई है, कितना, तो 2017 और 19 में देखेंगे तो दो साल में जो वृद्धि है वो चौवन वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले राज्य मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है, तो सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्रफल है, वन क्षेत्र है वो देखेंगे तो सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी किलोमीटर का एरिया आप देखेंगे, और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश आता है, फिर छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ है, मध्य प्रदेश, दैट्स इट. अगला पॉइंट है वन क्षेत्र में वृद्धि वाले शीर्ष राज्य, तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है वनों में, ठीक है। उसके बाद आंध्र प्रदेश, फिर केरल है। सर्वाधिक वन आवरण प्रतिशत वाला अगर पूछा जाता है राज्य तो मिजोरम है। कौन सा है, मिजोरम। और वहीं पर वन क्षेत्र अगर पूछा जाता है, ठीक है, तो वन क्षेत्र में वृद्धि जो हुई है सबसे ज़्यादा कर्नाटक में। वन आवरण प्रतिशत वाला अगर राज्य पूछा जाता है, ठीक है, यानी जो एरिया है उसमें सबसे ज़्यादा वन आवरण है वो किस में है, तो मिजोरम में है। जबकि मध्य प्रदेश का जो स्थान है वो एरिया वाइज में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन परसेंटेज में अगर पूछा जाता वन आवरण तो मिजोरम लगाना है, फिर अरुणाचल, फिर मेघालय है। अगला पॉइंट है आपका भारत में कितने किलोमीटर आर्द्रभूमि है, तो ये है बासठ हज़ार चार सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर है, और इस देश का जो कुल क्षेत्रफल है उसका तीन दशमलव आठ तीन प्रतिशत है।
भारतीय राज्यों में गुजरात में सर्वाधिक आर्द्र भूमि है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो आर्द्र भूमि है रामसर वेटलैंड सबसे ज़्यादा किसमें है? तो आपका सही जवाब होगा गुजरात राज्य में। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा जो आज का टॉपिक रहा पर्यावरण घटनाक्रम से रिलेटेड यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। और वीडियो अगर अच्छी लगी है दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। इसके लिए बेल आइकन घंटा की जो ऑल नोटिफिकेशन उसको भी प्रेस कर लेना। Thanks for watching, God bless you all.